हेलो दोस्तों, आज मैं आपको iCloud के बारे में कुछ जानकारी देने जा रहा हूँ। अगर आप एप्पल का iPhone, iPad या फिर iMac, MacBook यूज़ करते हैं तो आपने iCloud के बारे में कुछ तो सुना होगा। आप देख रहे हैं Techie Prashant, तो चलिए देखते हैं। तो अब हम देखते हैं कि iCloud क्या है। तो iCloud Apple की एक online Service है जो आप क्लाउड में कंटेंट स्टोरेज के लिए यूज़ कर सकते हैं। iCloud में आप Photos, Videos, Document, Music और एप्लीकेशन के सेटिंग्स भी स्टोर कर सकते हैं। और आई iCloud के थ्रू आप Photos, कैलेंडर्स, नोट्स, लोकेशन वगैरह अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कर सकते हैं। और iCloud दो डिवाइस के बीच में डेटा सिंक्रोनाइज भी कर सकता है। तो इसके लिए होगा क्या कि अगर आपने एक डिवाइस में कुछ फ़ोटोग्राफ्स कैप्चर किए हैं तो वाया इंटरनेट वो फ़ोटोग्राफ्स iCloud के साथ सिंक्रोनाइज हो जाएंगे और वो iCloud के साथ जितने भी डिवाइस कनेक्टेड है उसमें भी वो फ़ोटो अपने आप चले जाएंगे। तो आपको अपने iPhone में से iPad में फ़ोटो ट्रांसफ़र करने के लिए अपना iPad या फिर iPhone मैक के साथ कनेक्ट करना नहीं पड़ेगा और वाया इंटरनेट वो सेम फ़ोटोग्राफ्स दूसरे डिवाइस में भी अपने आप आ जाएंगे। यानी आप मल्टीपल डिवाइस में कंटेंट सिंक्रोनाइज कर सकते हैं। और दूसरा एक यूज़ iCloud का ये है कि आप अपने कोई भी डिवाइस अगर लॉस्ट हो जाता है तो उसे फाइंड कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको अपने डिवाइस के अंदर फाइंड my iPhone on रखना पड़ता है। और iCloud जो सर्विस है वो अभी फाइव जी बी तक स्टोरेज के लिए फ्री है। उससे अगर आपको ज़्यादा स्टोरेज चाहिए तो आप उसे अपग्रेड करवा सकते हैं एज ए पेड सर्विस। उसमें fifty G B, two hundred G B और टू टेराबाइट तक की स्टोरेज कोटा है, अपने हिसाब से आप प्लान अपग्रेड करवा सकते हैं। तो अब हम देखते हैं कि iCloud सिंक्रोनाइज वर्क कैसे करता है। तो उसके लिए आपको सबसे पहले आपका जो डिवाइस है उसके अंदर iCloud का अकाउंट कॉन्फ़िगर करना पड़ता है। तो iCloud के लिए कोई और अलग अकाउंट होता नहीं है। जनरली आपका जो Apple ID होता है उसी का यूज़ करके आप अपने डिवाइस में iCloud configure कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, आप अपने iPhone में अपना iCloud account configure कर दीजिए और वही Apple ID और पासवर्ड आप अपने दूसरे डिवाइस iPad या फिर iMac कोई भी डिवाइस है उसमें कॉन्फ़िगर कर दीजिए। जो भी सपोर्टेड एप्लीकेशन है iCloud के लिए वही एप्लीकेशन दो डिवाइस के बीच में डेटा सिंक्रोनाइज कर सकती है या तो फिर कोई भी डॉक्यूमेंट iCloud में स्टोर कर सकती है। तो एप्लीकेशन के अंदर भी ये सपोर्ट होना चाहिए। मैंने एक अलग वीडियो बनाया है, आप वो वीडियो देख सकते हैं, ऊपर आपको लिंक मिल जाएगी वीडियो की। उसमें मैंने बताया कि आप अपने iPhone, iPad, MacBook में कैसे iCloud कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। तो मैं अब आपको एक डेमो बताने जा रहा हूँ कि iCloud कैसे सिंक्रोनाइज करता है।
तो डेमो के लिए मैंने यहाँ पे एक नोट एप्लीकेशन चूज़ की है। तो यहाँ पे लेफ़्ट पे जो है वो मेरे डेस्कटॉप पे मैंने नोट्स एप्लीकेशन ओपन कर रखी है। मैं अभी एप्पल का MacBook प्रो यूज़ कर रहा हूँ और यहाँ पे जो दूसरी विंडो है वो मैंने अपना iPhone मेरे लैपटॉप के साथ कनेक्ट कर दिया है। तो अब मैं आपको डेमो देने जा रहा हूँ कि जब मैं अपने MacBook में नोट एप्लीकेशन में कुछ डेटा अपडेट करता हूँ तो वो iCloud के थ्रू सिंक्रोनाइज होके कैसे मेरे iPhone में भी अपडेट होते हैं। तो आप यहाँ पे लाइव देखेंगे, यहाँ पे मैंने दोनों स्क्रीन चालू कर रखी है। तो ये एक सैंपल नोट है, यहाँ पे मैं कुछ डेटा राइट कर रहा हूँ, दिस इज़ टेस्ट जैसे मैंने लिख दिया, तो तुरंत ही आप देखेंगे कि यहाँ पे राइट साइड में ये जो मेरे iPhone की स्क्रीन है वहाँ पे वो अपडेट्स हो गया। तो सेम चीज़ मैं अपने iPhone में भी कर सकता हूँ। अपने iPhone में जाके अगर मैं कुछ सेंटेंस ऐड कर करूँ तो तुरंत ही उसका रिफ्लेक्शन मुझे मेरे जो डेस्कटॉप की ये नोट्स एप्लीकेशन है उसमें मिल जाएगा। तो टेस्टिंग के लिए अभी मैं यहाँ पे कुछ डेटा एंटर कर रहा हूँ, ओके, जैसे यहाँ पे ओके और मैंने लेफ्ट डन टैप कर दिया, तो आप देखेंगे कि तुरंत ही उसका रिफ्लेक्शन जो है वो, वो यहाँ पे नोट्स एप्लीकेशन में मिल जाएगा। आप देख सकते हैं कि उसका रिफ्लेक्शन में थोड़ा टाइम लगा लेकिन सिंक्रोनाइज हो रहा है। तो फिर से टेस्ट करते हैं। यहाँ से मैं कुछ नया टेक्स्ट लिख रहा हूँ तो आप देखेंगे उसका रिफ्लेक्शन तुरंत ही मेरे iPhone में मिल जाता है। ओके, अभी मेरे iPhone के थ्रू मैं कुछ डेटा डिलीट कर रहा हूँ। फॉर एग्जांपल जैसे मैंने ये लाइन डिलीट कर दी, तो iPhone में डिलीट करके मैं जैसे ही डन प्रेस कर रहा हूँ, ओके, तो आप आप देख रहे हैं कि दोनों एप्लीकेशन सिंक्रोनाइज हो रही है। तो ये डेमो मैंने नोट्स एप्लीकेशन के थ्रू दिया। ज़रूरी नहीं है कि ये नोट एप्लीकेशन ही ऐसा काम करती है, बहुत सारी एप्लीकेशन है जो डिवाइस सिंक्रोनाइज का फीचर्स सपोर्ट करती है।
तो आपने देखा कि iCloud कैसे वर्क करता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो उसे लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब भी कर दीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल का आइकॉन आता है उसे भी टैप कर दीजिए, तो जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँगा तुरंत ही आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।